Hello guys, a very warm good morning to all of you. This channel is not only for Nitish, this channel is for loving brother Nitish Kumar. Welcome back to Nitish Commerce Classes as well as business tips and commercial tips. दोस्तों आज आप लोग के लिए बहुत ही बेहतरीन आपका टॉपिक है जिसका नाम है देनदार, Debtor. क्या होता है यह जो अकाउंटेंसी का एक मेन पार्ट है जिसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि Debtor किसको बोलते हैं, क्रेडिटर किसे कहते हैं। आज इसी चीज को आज हम लोग फ्राई करके पढ़ने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक बने हुए रहिएगा। चैनल नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आप लोग के लिए अभी तक आप लोग के लिए Playlist क्रिएट कर दिया गया है जिसके अंतर्गत Accounting Terms और Accounting क्या होता है इसके लिए अलग से Playlist क्रिएट किया गया है। और आप लोग के लिए जो वीडियो बनाया गया है यह बाइलिंगुअल है, तो whether you are student of Hindi medium और you are student of English medium, video is available for both the students. तो दोस्तों बिना समय को वेस्ट किए हुए सीधा हम लोग स्टार्ट करते हैं आपका टॉपिक पे। और वीडियो का लास्ट में आप लोग के लिए एमसीक्यू क्वेश्चंस आप लोग के लिए आ, दिया जाता है जिसका कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करना ना भूलें। चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। देखिए, देनदार इंग्लिश में बोलते हैं Debtor. तो दोस्तों जब भी Debtor का बात होगा एकदम दिमाग में कीप कर लीजिएगा, एकदम बैठा लीजिएगा, देनदार का जब भी बात होगा तो हमेशा उधार का बात होगा। उधार इंग्लिश में कॉमर्स में क्रेडिट कहते हैं। तो जब भी देनदार का बात होगा तो हमेशा दिमाग में रखिएगा उधार, कैश नहीं। कैश जहां डिस्कस हुआ तो समझ जाइएगा कि आपका नहीं होगा देन। तो अब दिमाग में बैठ गया कि उधार, तो यहां पे जब कोई बिजनेस या कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को या किसी फर्म को उधार माल बेचता है तो जो व्यक्ति उधार माल खरीदा अर्थात जिसे भविष्य में पैसा देना है उसे हम लोग देनदार कहते हैं, Debtor कहते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जो व्यक्ति उधार खरीदने के बदले में भविष्य में वह बकाया पैसा देगा उसे देनदार कहते हैं। जैसे यहां पे उदाहरण के तौर पे मैं आप लोग के सामने एक डायग्राम बनाया हूं। ए जो है बी को बेचता है, लेकिन कैसे बेचता है, लिखा हुआ है क्रेडिट, उधार, पचास हजार का माल बेचता है। तो पचास हजार का जो माल बेचता है, यहां नगद का डिस्कस नहीं हुआ है, नगद डिस्कस होगा कभी Debtor नहीं बनेगा। तो यहां पे ए ने बेचा बी को, तो पैसा कौन देगा, पैसा देगा बी, क्योंकि वो उधार माल खरीदा है। तो यहां पे बी जो है ए के लिए देनदार कहलाएगा, देने वाला पैसा जो देगा वो देनदार कहलाएगा। इस कारण यहां पे लिखे कि B is a debtor.
इसको एग्जाम में डायरेक्ट आएगा कि Debtor क्या होता है। The debtor is a current asset, एक चालू संपत्ति होती है। अब इसी को मैं आप लोग को सामने नोट्स बाइलिंगुअल लैंग्वेज में लिखा हुआ हूं, जो आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही फ्रूटफुल होगा। Debtor is a person who owes amount to the enterprise against the credit sale of goods. देखिए यहाँ पे क्या लिखा, credit sales of the goods, मतलब जो व्यक्ति खरीदा है उधार उसको मतलब चुकाना है, ठीक है। क्रेडिट सेल्स, जिसको उधार माल बेचा गया उसको देना है पैसा, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं देनदार। हिंदी में भी देख सकते हैं, देनदार शब्द उन व्यक्तियों अथवा फर्मों के लिए प्रयोग किया जाता है जिन्हें उधार माल बेचा गया हो और जिन्हें भुगतान ना किया हो, अर्थात वो भुगतान करेगा फ्यूचर में, तो इसे बोलते हैं देनदार। तो कैसा लगा आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आपके लिए एक एमसीक्यू क्वेश्चन है कि Debtor जो है कौन सा एसेट्स है, मतलब debtor is in which assets, current assets या that is called fix assets. इस प्रश्न का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। ठीक है दोस्तों, इससे जुड़े रहने के लिए, अपने समय समर्पित करने के लिए हृदयपूर्वक धन्यवाद।